और थोड़ा बारिस भी हो चुकी है इधर और मैं इधर होता हूँ जैंगल में है और दान हुन सब खेप फसल भी अच्छा है इससे में और बारिस का माहौल भी है और बादल भी बहुत अच्छी तरह से करीब अच्छे शाड़े भज रहा होगा तो वहां पर देखिए वह सुर्य भगवान कि देख नहीं रहे हैं हलका फुलका बादल है सब अब घर जाना है हमें वहां पर मैं रहता हूं वही मेरा मसीम है जो कि मैं रहता हूं और कोई ग्रावड में भी नहीं है कोई लड़का और वर्क कर रहा है और आज का मौसम भी बहुत सुन्दर है अभी तो घाम नहीं है और इधार फिर मेरे खिए से पानी निकल लाया का फुलका जो की ऐसा ही रहना चाहिए तभी हम इधान कि अच्छी हो पाएगी देखिए हमारे जो की जा रहा है खेट को देतने के लिए तो मैं इस में उठ चुका हूं अब जा रहा हूं घर तो घर तो जा रहा हूं घरवाले टाटेंगे क्योंकि आज मैं लेट उठा हूं घरवाले बोले थे कि मुझे सुबह आकर चलना है खेट में काम करना है लेकिन मैं जाने पाया लेट उठा हूं क्योंकि आज टाट तो पढ़ेगी घर पर ही तो मैं चलता हूं इसमें देखता हूं भरवाले क्या बोलते हैं लेकिंग घर पर मैं बीडियो शुटने ही करूँगा घरवाले बोलेंगे तो मैं घर पर वीडियो नहीं करने वाला हूं और घर वाले तो रटेंगे क्योंकि और सब सारे लोग चले गए होंगे थे इतमे का चैनल को भी सब्सक्राइब करें और घंटी को प्रेश करें ताकि मेरा अगला वीडियो का वेड़ डाटने में तो कसर नहीं है थोड़ा चलो खी अधर फाइए और मुझे जाना है और मेरा गाउम में नहर है इस तैसे पहले पानी नहीं होता है जो कि वारिस पानी जल्दी आता नहीं है वह तो पानी तो प्राब्लम रहता है वारिस कोच की ए बारिस आदेर पीपा है इसके वज़े से फसल अच्छी है इसमें लोग तो पहले ऐसा लग रहा था इस साल अधान की खेती नहीं हो पाएगी लेकिन अब उम्मीद है कि खेत फसल हो सकती है और लोग मेनद भी कर रहे हैं बहुत अधान की चिस्रोर है हमारे गाग परधान का काम करावे हैं तो तोड़ा सा की चायन भी हो रहा है जब पूरी तरह से पूरी तरह से बन जाएगा तब उसका वीडियो में लूँगा देखता हूं कैसा बनता है कैसा नहीं तो मैं इस समय नहीं घर वाले डाटें गई लेट हो चुका हूं और लेट उठा हूं क्योंकि घर मुझे जाना था तो अगाल मैं गिवन करेंगा